आज हम बात करेंगे द्वितीय सेमेस्टर यूपी DELED के सभी प्रश्न पत्रों की। इस वीडियो में मैं जितने भी प्रश्न पत्र होंगे उन सभी को दिखाने का आपको प्रयास करूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप यह अनुमान लगा पाएंगे या अंदाज़ा लगा पाएंगे कि किस तरह के प्रश्न आपकी यूपी DELED की परीक्षा में पूछे जाते हैं और कौन-कौन से प्रश्न पत्र होते हैं और कितने प्रश्न पत्र होते हैं। ये सारी जानकारी इस वीडियो को देखने के बाद आपको मिल जाएगी। ये दूसरे सेमेस्टर के प्रश्न पत्र हैं। अगर आपने पहले सेमेस्टर के प्रश्न पत्र नहीं देखे हैं तो लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बाकी आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। इसके अलावा तृतीय सेमेस्टर और चतुर्थ सेमेस्टर, इन सभी सेमेस्टर के सभी प्रश्न पत्र अपलोड करने के बाद मैं सीरियल वाइज समय समय पर सभी प्रश्न पत्रों की वीडियो बनाकर सॉल्व पेपर के साथ अपलोड कर दूंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम यहाँ से शुरुआत करेंगे। यहाँ पर पहला प्रश्न पत्र होगा द्वितीय सेमेस्टर। यहाँ पर आप देख पाएंगे प्रथम प्रश्न पत्र वर्तमान भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा। पूर्णांक की बात करें तो पचास और समय जो है दो घंटे का है। यहाँ पर आप निर्देश पढ़ लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर शुरुआत करेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की। यहाँ पर क्या हो जाएगा, शिक्षा एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? एडम्स, कमेनियस, जॉन डीवी या फिर रॉस। आपको उत्तर देना है। मैं इन सभी के उत्तर आपको जब अगला वीडियो बनाऊंगा तो अलग-अलग प्रश्न पत्र का अलग-अलग वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा, उनको आप देख लेंगे और आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं ये सारे वीडियो। और आपको किस टॉपिक पर, किस विषय के सब्जेक्ट से, किस परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र चाहिए वो आप कमेंट करेंगे तो मैं उस पर प्रयास करूंगा वो प्रश्न पत्र आप तक पहुंचाने का। यहाँ पर हम देखेंगे चौथा प्रश्न पत्र होगा रूढ़िवादिता तथा निरक्षरता गंभीर समस्या है प्रौढ़ों की, बालिकाओं की, बालकों की या फिर दिव्यांगों की। उसके बाद हम यहाँ पर अगला प्रश्न क्या हो जाएगा ये देख लेते हैं। फ्रोबेल द्वारा प्रतिपादित शिक्षण पद्धति क्या है? किंडरगार्टन, बाल उद्यान, हस्तकला या फिर या फिर क्या होगा फिल्म प्रोजेक्ट। उसके बाद पांचवा प्रश्न होगा परोपकार, सत्यनिष्ठा, क्षमाशीलता उदाहरण है किसके हैं? सामाजिक मूल्य, वैयक्तिक मूल्य, मानव मूल्य या फिर इनमें से कोई नहीं। उसके बाद हम यहाँ पर अगला प्रश्न देखेंगे क्या हो जाएगा। तीसरा प्रश्न होगा जनसंचार का यांत्रिक साधन क्या है? टेलीविजन, टेप रिकॉर्डर, कंप्यूटर या फिर उपर्युक्त सभी। उसके बाद ये हम आगे देख लेते हैं वैदिक साहित्य में प्रयुक्त शिक्षा शब्द का आशय क्या है? विद्या, ज्ञान, बोध तथा विनय या फिर उपरोक्त सभी। उसके बाद हम अगला प्रश्न यहाँ पर देखेंगे।
बौद्धकालीन शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या था? ज्ञान अर्जित करना, मूल्य विकसित करना, निर्वाण की प्राप्ति या फिर बालिकाओं का शैक्षिक विकास करना। और मैं यहाँ पर आपसे एक बात जरूर कहना चाहूँगा, अगर आप यूपी DELED second semester में हैं तो इन सभी प्रश्नों को आप एक बार स्वयं से जरूर हल करिएगा। अगर आप इन्हें स्वयं से हल करते हैं तो आपको परीक्षा में इसका लाभ निश्चित तौर पर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर बारहवां प्रश्न देखेंगे, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम पारित हुआ था, कब पारित हुआ था? 2007 में, 2008 में, 9 में या फिर 2010 में। इसके अलावा हम यहाँ पर देखेंगे शिक्षा में प्रयोजनवाद के जन्मदाता कौन है? विलियम जेम्स, रूसो, महात्मा गांधी या फिर रविंद्रनाथ टैगोर। यहाँ पर तेरहवां प्रश्न होगा, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति का मुख्य उद्देश्य क्या था? पाठ्य पुस्तकों के माध्यम से संतान वृद्धि के रोकने के उपाय बताना, प्रौढ़ों को जाना जनाधिक्य के बारे में जागृत करना, एड्स नियंत्रण करना, जनसंख्या वृद्धि को प्रभावी ढंग से रोकना। उसके बाद हम आगे देखेंगे, अगला प्रश्न होगा, नवा प्रश्न क्या हो जाएगा? सर्वोत्तम शिक्षा वही है जो संपूर्ण दृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करता है। इन सामंजस्य स्थापित करती है, यह कथन किसका है? महात्मा गांधी का, रविंद्रनाथ टैगोर का, गिजुभाई बधेका का या फिर जवाहरलाल नेहरू का। उसके बाद यहाँ पर हम अगले आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, वुड का घोषणा पत्र कब प्रकाशित हुआ? अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ पचपन में या फिर अठारह सौ चौंसठ में। आगे देखेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा, गिजुभाई बधेका ने बालकों को संज्ञा दी थी, तो बालक बाल देवो भव, बाल ही भावी नागरिक, बालक ही भावी नागरिक, बालकों की शिक्षा उत्कृष्ट हो या, या फिर बालक बालिकाओं से श्रेष्ठ हो। उसके बाद यहाँ पर आगे देखेंगे, कर्मेंद्रियों, ज्ञानेंद्रियों व पढ़ने लिखने की शिक्षा, इन तीन भागों में शिक्षण पद्धतियों को विभाजित किया है। तो किसने किया है? मॉन्टेसरी ने, फ्रोबेल ने, डाल्टन ने या फिर रूसो ने। उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू हुआ, कब लागू हुआ? सन 1980 में, सन उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में या फिर सन उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी में। सही उत्तर आप देखेंगे। इसके बाद हम आगे देखेंगे, अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की शुरुआत हो जाएगी। यहाँ पर गांधी जी द्वारा प्रतिपादित शिक्षण की परिभाषा, शिक्षा की परिभाषा लिखिए। शिक्षा त्रिमुखी प्रक्रिया है, इस कथन की व्याख्या कीजिए। औपचारिक शिक्षा किसे कहते हैं? परिवार में बच्चों को मुख्य रूप से किस वृत्ति द्वारा शिक्षा दी जाती है? प्रयोजनवादी शिक्षा के कोई दो उद्देश्य लिखिए। बुनियादी शिक्षा के जन्मदाता कौन है? डॉक्टर मेरी मारिया मॉन्टेसरी का जन्म कहाँ हुआ था? समाज की एक उपयुक्त परिभाषा लिखिए। शिक्षा को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारकों को लिखिए। शिक्षा के सार्वभौमिकी भौमिकरण से क्या आशय है? और इसके बाद हम आगे देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे, जनसंख्या को परिभाषित कीजिए, वायु प्रदूषण के मूल, वायु प्रदूषण को मूल रूप से कितने, वायु प्रदूषण के कितने मूल रूप से स्रोत माने जाते हैं, और जनसंख्या यानी जन संरक्षण से क्या अभिप्राय है, और जनसंचार के यंत्रोत्तर साधनों का नामोल्लेख करना है। उसके बाद अतिलघुत्तरीय, यहाँ पर लघुत्तरीय प्रश्नों की शुरुआत होगी। बालकों की शिक्षा के संदर्भ में गिजू भाई ने विचारों पर एक संक्षिप्त लेख लिखिए, यानी गिजू भाई के विचारों को यहाँ पर एक उल्लेख लिखना है। दो नंबर के प्रश्न शुरुआत होगी यहाँ पर। और बाल श्रम किस प्रकार निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा में बाधक है, स्पष्ट करना है। और जातिवाद एक जटिल सामाजिक तथा राष्ट्रीय समस्या है, इस कथन के को सिद्ध करना है। और लैंगिक असमानता से क्या अभिप्राय है, शिक्षा द्वारा लैंगिक असमानता के प्रति, लैंगिक समानता के प्रति समझ किस प्रकार विकसित किया जा सकता है। और इसके बाद यहाँ से पैंतीस नंबर प्रश्न की शुरुआत हो जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे भूमंडलीय ताप वृद्धि से क्या अभिप्राय है और इस भूमंडलीय ताप वृद्धि पर नियंत्रण किस प्रकार किया जा सकता है, मानवीय मूल्यों की शिक्षा की क्यों आवश्यकता क्यों है, और संक्षेप में अपने विचार लिखना है। राष्ट्रीय सद्भावना के उन्नयन में शिक्षा एवं शिक्षण की भूमिका स्पष्ट कीजिए। लोकतांत्रिक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था में शिक्षा की क्या भूमिका है, संक्षेप में लिखिए। जल संचयन एवं संरक्षण की आवश्यकता पर अपने विचार लिखिए और सामाजिक एवं पारस्परिक सौहार्द की विशेषताएं लिखिए। यहाँ से शुरुआत हो जाएगी दूसरे प्रश्न पत्र की। द्वितीय प्रश्न पत्र यहाँ पर शुरुआत होगी। प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास, पूर्णांक पचास है और समय इसका दो घंटे। यहाँ पर आप निर्देश पढ़ लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को देख लेते हैं। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्राविधान संविधान की किस धारा में है, और यहाँ पर विकल्प आप देखते जाएंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर दूसरा प्रश्न देखेंगे। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के अंतर्गत चौथे अध्याय में शिक्षकों के दायित्व दिए गए हैं। नियमित समय से स्कूल में उपस्थित होना, पाठ्यक्रम के अनुसार पढ़ाना और उसे निर्धारित समय में पूरा करना, प्रत्येक बच्चे की सीखने की योग्यता का आकलन करना उपयुक्त सभी। और यहाँ पर हम देखेंगे निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल अधिकार, बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम किस वर्ष बना, 2000 में, सन 2009 में, सन 2014 में या फिर सन 2015 में। उसके बाद हम आगे देखेंगे अगला प्रश्न यहाँ पर हम देखेंगे हंटर कमीशन किसे कहते हैं, भारतीय शिक्षा आयोग, माध्यमिक शिक्षा आयोग, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग या फिर मुदालियर आयोग। इसके बाद यहाँ से शुरुआत हो जाएगी तीसरे प्रश्न की। और चार्ल्स ग्रांट के शैक्षिक प्रयास क्या थे, भारत में विद्यालयों की स्थापना, अंग्रेजी माध्यम से अंग्रेजी माध्यम से शिक्षा प्रदान करना या फिर एक दो दोनों या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। यहाँ से अगला प्रश्न शुरू होगा छठवां।
कोठारी आयोग कब गठित हुआ? उन्नीस सौ पैंतीस छत्तीस में, उन्नीस सौ बावन तिरपन में, चौवन पचपन में या फिर चौंसठ छियासठ में? स्कूल चलो अभियान में किस कक्षा तक के बच्चों को आकर्षित करने की योजना थी? एक से आठ तक, नर्सरी से पाँच तक, छः से ग्यारह तक या फिर दो से पाँच तक। राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की घोषणा के पश्चात आचार्य राममूर्ति समिति ने अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया था 16 दिसंबर 1990 में, 15 सितंबर उन्नीस सौ नवासी में और 6 अप्रैल उन्नीस सौ सतासी में या फिर 15 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ में। बारहवां प्रश्न होगा, स्कूल रेडीनेस कार्यक्रम में विद्यालय शिक्षा की तैयारी में निम्न क्षेत्रों पर बल दिया गया। आपको सही उत्तर बताना है। वैयक्तिक एवं सामाजिक तैयारी, शैक्षिक तैयारी, मनोरंजन मनोरंजनात्मक, सृजनात्मक तथा शाब्दिक अशाब्दिक भाषा कौशल उपयुक्त सभी। इसके बाद हम यहाँ पर अगला प्रश्न देखेंगे, प्रोफेसर यशपाल समिति से पूर्व किस समिति ने छात्रों पर पढ़ाई का बोझ करने के बोझ के लिए चिंता व्यक्त की थी? पटेल समिति ने, एस सी ई आर टी कार्य दल ने, आचार्य राममूर्ति समिति ने या फिर उपयुक्त तीनों ने। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना एन सी एल पी संचालित की गई नवी पंचवर्षीय योजना में, आठवीं पंचवर्षीय योजना में, सातवीं पंचवर्षीय योजना में, उपर्युक्त में से कोई नहीं। इसके बाद हम आगे देखेंगे, नवा प्रश्न होगा, एन सी एफ 2005 के अंतर्गत पुनरीक्षित गुणवत्ता विजन के संदर्भ में निम्न दृष्टिकोण चिन्हित किए गए हैं। बच्चों के प्रति दृष्टिकोण, शिक्षक की भूमिका एवं शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण, शिक्षण विद्या के प्रति दृष्टिकोण या फिर उपर्युक्त सभी। और यहाँ से चौदहवां प्रश्न होगा, पोषाहार वितरण योजना को निम्न विचार से प्रारंभ किया गया। नामांकन संख्या बढ़ाने के लिए, समुदाय को शामिल करने के लिए, शिक्षकों को व्यस्त करने के लिए, रोजगार बढ़ाने के लिए। सही उत्तर क्या होगा? आगे हम देखेंगे, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड कब प्रारंभ हुआ? उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में, छियासी सतासी में, सतासी अठासी में, पंचानवे छियानवे में और या फिर 2001 या 2002 में। इसके बाद यहाँ पर पंद्रहवां नंबर प्रश्न हो जाएगा, हाउस एवं, यहाँ पर प्रश्न क्या होगा, ह्रास एवं अवरोध को रोकने के लिए तथा संप्राप्ति लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहन के अधीन कौन सी सुविधाएं प्रदान की जाती हैं, की जा रही हैं? छात्रवृत्ति, विद्यालय माध्यान्ह भोजन, निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें, ड्रेस या फिर उपयुक्त सभी। इसके बाद यहाँ से शुरुआत हो जाएगी लघु उत्तरीय प्रश्नों की, जो कि एक एक नंबर के हैं। यहाँ पर हम आगे देखेंगे, संविधान के अनुच्छेद इक्कीस ए के भाग थर्ड में, थर्ड के अंतर्गत यानी तीसरे भाग तीन के अंतर्गत मूल अधिकार में क्या निहित है? बाल अधिकार, बाल शिक्षा अधिकार नियम के अंतर्गत, बाल शिक्षा अधिकार नियम के अंतर्गत क्या निजी ट्यूशन की छूट रखी गई है? कलकत्ता मदरसा की स्थापना कब और किसने की? मिशन स्कूलों की चार विशेषताएं बताइए। शिक्षा में छनाई सिद्धांत से क्या आशय है? लॉर्ड कर्जन ने शैक्षिक नीतियों में शिमला शिक्षा सम्मेलन 1901 बताइए। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ बानबे में राष्ट्रीय शिक्षा व्यवस्था के विषय में क्या कहा गया? और आगे हम देखेंगे शिक्षा बिना बोझ के नामक शीर्षक किसके रिपोर्ट में प्रस्तुत की गई, स्पष्ट कीजिए। N C F T E दो हज़ार नौ क्या है? ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना के अंतर्गत प्रत्येक विद्यालयों को दी जाने वाली किन्हीं चार वस्तुओं के नाम लिखिए। पी मोस्ट क्या है? एस ओ पी टी का पूरा नाम लिखिए। आगे देखेंगे N P E G V F L प्राथमिक स्तरीय माध्यमिक बालिका शिक्षा योजना क्या है? और आगे हम देख लेते हैं यहाँ पर जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम यानी डी पी ई पी किस बैंक की वित्तीय सहायता से संचालित किया गया और राष्ट्रीय बाल श्रम परियोजना का उद्देश्य क्या है। इसके बाद यहाँ से लघु उत्तरीय प्रश्नों की शुरुआत होगी जो कि दो नंबर के होंगे। यहाँ पर क्या होगा, बच्चों के अधिकार यानी बाल अधिकार के संबंध में मुख्य प्रावधानों का उल्लेख कीजिए। उड का घोषणा पत्र भारतीय शिक्षा का महाधिकार पत्र कहलाता है, इसकी विवेचना विवेचना करना है। और कोठारी आयोग के अनुसार शिक्षा का पंचमुखी कार्यक्रम क्या है, ये सभी प्रश्न दो नंबर के होंगे। यहाँ से हम आगे देखेंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा दो हज़ार पाँच पर टिप्पणी लिखिए। संपूर्ण साक्षरता अभियान में उत्तरदायी अभिकरण कौन-कौन से हैं। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय का परिचय दीजिए। बेसिक शिक्षा परियोजना के उद्देश्य लिखिए। प्रारंभिक शिक्षा के विकास हेतु संचालित कार्यक्रमों में किन्हीं चार कार्यक्रमों का संक्षिप्त परिचय दीजिए। प्रारंभिक शिक्षा को सुदृढ़ करने हेतु नवीन प्रयास पर विचार प्रस्तुत कीजिए। आगे हम देखेंगे, यहाँ से शुरुआत हो जाएगी तीसरे, यहाँ से शुरुआत होगी तीसरे प्रश्न पत्र विज्ञान की, जो कि 25 नंबर का पूर्णांक होगा और समय जो है एक घंटे का होगा। यहाँ पर भी हम देख लेते हैं, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, विकल्प आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगला प्रश्न होगा विटामिन सी का इसका, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है। अम्ल वे पदार्थ हैं जो यहाँ पर आपको विकल्प मिलेंगे। द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक क्या हैं ये आप बताएंगे। इसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनमें से कौन से सूचक इंडिकेटर नहीं है। इसके बाद हम आगे देखेंगे, यहाँ से अतिलघु उत्तरीय प्रश्नों की शुरुआत होगी। यांत्रिक ऊर्जा कितने प्रकार की होती है। मेंडलीफ की मूल आवर्त सारणी में कितने आवर्त एवं कितने वर्ग होते हैं। फसल चक्र किसे कहते हैं।
मेरेस्मस रोग किसकी कमी के कारण होता है? कास्टिक सोडा और खाने वाले सोडा का रासायनिक सूत्र लिखिए। किसी एक कीटनाशक पदार्थ का नाम बताइए। इसके बाद यहाँ से, और मैं आपको बता दूं, यहाँ से जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं एक एक नंबर के होते हैं, और लघु उत्तरीय जो हैं ये दो दो नंबर के होते हैं, और बहुविकल्पीय भी एक एक नंबर के होते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न क्या हो जाएंगे? प्रकाश संश्लेषण और श्वसन में अंतर लिखिए। लवण किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार का होता है, और अम्लीय लवण का उदाहरण दीजिए। नाभिकीय ऊर्जा क्या है, इसके उपयोग समझाइए। और संतुलित आहार किसे कहते हैं, हमें संतुलित आहार क्यों लेने चाहिए। कोशिका क्या है, पादप और जंतु कोशिका में अंतर स्पष्ट कीजिए। उत्सर्जन किसे कहते हैं, मानव के उत्सर्जन तंत्र का सचित्र वर्णन कीजिए। भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन के अंतर को उदाहरण सहित समझाइए। इसके बाद हम आगे देखेंगे, यहाँ से चौथे प्रश्न की शुरुआत हो जाएगी। चौथा प्रश्न होगा गणित का 25 नंबर का पूर्णांक और समय जो है एक घंटे का होगा। यहाँ पर आप विकल्प देख पाएंगे। परिमेय संख्या, परिमेय संख्या माइनस चौबीस बटे पैंतालीस के समतुल्य संख्या कौन सी होगी, ये आपको बताना है। इसके बाद यहाँ पर क्या प्रश्न होगा, एक वर्ग जिसकी भुजा 1.6 मीटर है, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। यहाँ पर सबसे छोटी सम अभाज्य संख्या क्या होगी। इसके बाद यहाँ पर हम आगे देखेंगे, समीकरण x बटे चार प्लस दस बराबर माइनस चार में x का मान क्या होगा। और किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल 45 वर्ग सेंटीमीटर तथा आधार 15 सेंटीमीटर, इस त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी। इसके बाद यहाँ से अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की शुरुआत हो जाएगी। यहाँ पर आप सूत्र देख पाएंगे, सवाल देख पाएंगे जो प्रश्न पूछे गए हैं। यदि A square plus one by A square बराबर दो हो तो वन बटे ए प्लस ए का मान ज्ञात करना है और माइनस चार बटे नौ का गुणात्मक प्रतिलोम बताना है। पांच पुस्तकों का मूल्य सात पुस्तकों के मूल्य से मूल्य से रुपये बहत्तर कम है। यदि एक पुस्तक का मूल्य मूल्य ज्ञात करना है, यहाँ पर आपको एक पुस्तक का मूल्य बताना है। एक एक नंबर के प्रश्न है सारे। तीन क्रमागत संख्याओं का योग सतासी है, द्वितीय क्रमागत संख्या का मान ज्ञात करना है। और यहाँ पर हम आगे देखेंगे, एक आयत की लंबाई दस सेंटीमीटर तथा चौड़ाई छः सेंटीमीटर है, आयत की परिमाप, आयत का परिमाप बताना है। और एक बर्तन में सा, सात हज़ार आठ सौ सेंटीमीटर पानी, सेंटीमीटर स्क्वायर पानी है, बर्तन में कितने लीटर पानी आएगा। एक एक नंबर के प्रश्न हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ से शुरुआत हो जाएगी लघु उत्तरीय प्रश्नों की।
इन सभी प्रश्नों को मैं भी हल करवाऊंगा अभी बाद में। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट जरूर करिएगा। मेरा उद्देश्य सिर्फ आपको प्रश्नों का लेवल बताना है, मैं इसमें बहुत लंबा वीडियो नहीं खींच रहा हूँ, इसीलिए काफ़ी चीज़ों को मैं आपको बता रहा हूँ कि आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। अगर मैं सभी को ये बहुत डिटेल में पढ़ने का प्रयास करूँगा और आराम से पढ़ूंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा। हम यहाँ पर आगे देखेंगे क्या प्रश्न होगा। यहाँ पर एक वर्गाकार पार्क जिसकी भुजा तीस मीटर है, इसके चारों ओर एक मीटर चौड़ा रास्ता है। पार्क में दो रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से घास लगवाने का खर्च ज्ञात कीजिए। दो नंबर के प्रश्न हैं सारे। यहाँ पर आप सारे प्रश्नों को चाहें तो स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। हम आगे देख लेते हैं, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे इनका, इसीलिए मैं धीरे धीरे इनको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ से चौथे पांचवें प्रश्न की शुरुआत हो जाएगी। सामाजिक अध्ययन, सामाजिक अध्ययन की शुरुआत होगी जो कि पचास नंबर का पूर्णांक होगा और समय है जो दो घंटे का होगा। यहाँ से वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की शुरुआत हो जाएगी। सम्राट अशोक के पिता कौन थे? गुप्त काल की परिभाषा क्या थी? बाघ की गुफाएं हैं। सल्तनत काल में सैनिकों को नगद वेतन देने की प्रणाली अपनाई गई किसने, किसके द्वारा? और मुद्रा राक्षस नाटक के लेखक कौन थे? और पृथ्वीराज रासो के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति हुई। इसके बाद हम आगे देखेंगे। सूफी संत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ स्थित है? समुद्र तल से ऊपर उठे हुए विशाल विशालतम भूभाग को क्या कहते हैं? पल्लवों की प्रसिद्ध पल्लवों का प्रसिद्ध बंदरगाह कहाँ था? और सबसे बड़ा महासागर क्या है? इन सभी प्रश्नों को मैं अभी हल करवाऊंगा। निश्चित तौर पर आपको इस चैनल पर लाभ होगा, सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं इस वीडियो को। आगे देखेंगे सल्तनत काल में प्रांत को क्या कहते थे और भारतीय संविधान में नीति निदेशक तत्वों को किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया? भूमध्य भूकंप नापने की इकाई क्या है? और निजी और सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों का सह अस्तित्व पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? और संगमरमर क्या है? और हम आगे देखेंगे, यहाँ से अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की शुरुआत हो जाएगी। ये सारे प्रश्न एक एक नंबर के होंगे। मेगस्थनीज द्वारा रचित पुस्तक का नाम लिखिए। तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ? और खजुराहो के मंदिर का निर्माण किन राजाओं द्वारा कराया गया लिखिए। और किन राजाओं ने कराया? राजपूत कालीन प्रसिद्ध शिक्षा केंद्रों के नाम बताना है। महमूद गजनवी ने भारत के प्रसिद्ध मंदिर पर सत्रह बार आक्रमण किया, किस मंदिर पर आक्रमण किया था ये बताना है आपको। और सल्तनत कालीन राज्य की आय के दो साधन लिखिए। परतदार शैल के कोई दो उदाहरण लिखिए। विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? पृथ्वी की आंतरिक क्रियाएं कौन कौन सी हैं लिखिए। और सूर्य तप किसे कहते हैं? और आगे हम देख लेते हैं ज्वार भाटा से आप क्या समझते हैं? संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? और भारतीय नागरिकों के किन्हीं दो मूल अधिकारों को अधिकारों के नाम लिखिए। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? अर्थव्यवस्था में मूल समस्याएं क्या हैं लिखिए। और यहाँ से शुरुआत हो जाएगी लघु उत्तरीय प्रश्नों की। दो नंबर के ये सारे प्रश्न होंगे। मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था का वर्णन कीजिए। गुप्तकालीन प्रमुख बंदरगाह कौन कौन से थे? दक्षिण भारतीय मंदिरों की विशेषताएं क्या हैं? और मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने शासनकाल में कौन कौन सी योजनाएं लागू की थी? इन योजनाओं का क्या परिणाम हुआ? इसके बाद हम आगे देखेंगे, हमारी पृथ्वी पर कुल कितने महाद्वीप हैं, नामोल्लेख कीजिए। मौलिक कर्तव्यों के संदर्भ में अपने विचार लिखिए। जल के स्रोत कौन कौन से हैं लिखिए। वायु क्या है? वायु के गर्म होने का क्या परिणाम होता है? हमारे देश के लिए संविधान क्यों महत्वपूर्ण है? और कृषि विकास हेतु सरकार द्वारा अपनाए जाने वाले किन्हीं दो उपायों के बारे में लिखिए। और इसके बाद यहाँ से शुरुआत हो जाएगी छठवें प्रश्न पत्र हिंदी की, पच्चीस नंबर का पूर्णांक और समय जो है एक घंटे का होगा। यहाँ पर आप देखेंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न, प्रत्यक्ष शब्द में प्रत्यय क्या है, चौराहा शब्द में समास क्या है, पूर्ण विराम का प्रयोग कब किया जाता है, कोई खड़ा है इस वाक्य में प्रयुक्त कोई किस प्रकार का सर्वनाम है, और निम्नलिखित में से स्त्रीलिंग शब्द क्या है। हम आगे देखेंगे, यहाँ पर शुरुआत होगी अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की। अधि उपसर्ग लगाकर चार शब्द बनाइए और उपसर्ग प्रत्यय से संबंधित मैंने वीडियो कई सारे अपलोड किए हैं, आप निश्चित है निश्चित तौर पर उम्मीद है वहाँ पर देखेंगे तो परीक्षा में आपके लिए हेल्पफुल साबित होंगे। क्रिया विशेषण की परिभाषा लिखते हुए दो उदाहरण दीजिए। विदुषी एवं तपस्विनी शब्द का पुल्लिंग शब्द लिखिए। निम्नलिखित शब्दों के शुद्ध रूप लिखिए। प्रिया, बुद्धिमान, श्रीमती और उत्सव। भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। अभी उपसर्ग जोड़कर चार शब्द बनाइए। आगे हम देखेंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों की यहाँ से शुरुआत हो जाएगी। समास विग्रह किसे कहते हैं, कि इन्हीं तीन समास के नाम तथा उनके एक एक उदाहरण लिखिए। भूतकाल एवं भविष्य काल में उदाहरण सहित अंतर स्पष्ट कीजिए। सर्वनाम किसे कहते हैं, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। छात्रों में उच्चारण संबंधी सुधार हेतु दो उपाय लिखिए। विराम चिन्ह कितने प्रकार के होते हैं, चिन्ह भी दर्शाइए। मौन वाचन से आप क्या समझते हैं, मौन वाचन का महत्व भी लिखिए। निम्नलिखित में से किन्हीं दो विषयों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। गणतंत्र दिवस, खेल एवं पठन क्षमता का विकास, पुस्तकालय, खेल कूद की उपयोगिता। आगे हम देखेंगे यहाँ से सातवां प्रश्न शुरुआत हो जाएगी अंग्रेजी की। यहाँ पर पूर्णांक पच्चीस का है और समय जो है एक घंटे का ही है। हम यहाँ पर देखेंगे ऑब्जेक्टिव, यहाँ पर क्वेश्चन होंगे which method which method is midway between, translation cum grammar method and direct method. यहाँ पर विकल्प आपको देखने के लिए मिलेंगे। चौथा प्रश्न होगा what are the two productive skills, यहाँ पर विकल्प मिलेंगे। Fill in the blank with suitable pronouns, यहाँ पर आपको भी फिल करना है। उसके बाद what is the full form of T L M, T L M का पूरा नाम बताना है आपको। और इसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, fill in the correct preposition, preposition यहाँ पर आपको करेक्ट फिल करना है। और इसके बाद यहाँ पर वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होंगे। Change the following into indirect, यहाँ पर डायरेक्ट में बदलना है, इनडायरेक्ट में आपको दिया गया है, इसे डायरेक्ट में बदलना है। और इसके बाद नीचे जो सातवां प्रश्न होगा, change the following into active voice, यहाँ पर एक्टिव वॉइस में इसे बदलना है, ये पैसिव वॉइस दिया गया है आपको। फिल इन द ब्लैंक यहाँ पर आपको भरना है, टू और टू में आपको सही उत्तर देना है। उसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा, superlative degree of red is, superlative degree में रेड को क्या हो, क्या विकल्प सही होगा, रेडेस्ट, रेडर, मोस्ट रेडेस्ट या फिर मोर रेडर। आगे हम देखेंगे, इसका भी मैं आपको सॉल्व पेपर भी दे दूंगा, कमेंट जरूर करिएगा वीडियो अच्छा लगे तो। यहाँ पर हम आगे देखेंगे, change the following into negative sentence, change the following into positive degree, यहाँ पर आपको पॉजिटिव, पॉजिटिव डिग्री में बदलना है इस सेंटेंस को, इस वाक्य को। और यहाँ से शॉर्ट टाइप आंसर शुरुआत हो जाएगी। क्या हो जाएगा, define noun and its type with example. और उसके बाद what is the use of audio visual aids, give some examples of audio visual aids और write the general aim of poetry teaching, which one word of the following expression. और इसके बाद कंप्लीट द स्पेलिंग यहाँ पर आपको भरनी है, स्पेलिंग ऑफ द फॉलोइंग हो जाएगा। उसके बाद write an application to your principal for full fee concession, यानी फीस माफ़ के लिए आपको भरना है। और यहाँ पर नाम आपको नहीं लिखना, नाम और एड्रेस नहीं लिखना है। उसके बाद यहाँ पर fill in the blanks with suitable word given in the blank blank brackets, यानी आपको जो ब्रैकेट्स में दिए गए हैं एक्सेप्ट से एक्सेप्ट और बियर बियर में आपको सही भरना है आप यहाँ पर। और ये प्रश्न पत्र थे, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करिएगा। द्वितीय सेमेस्टर सभी प्रश्न पत्र मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं। इन सभी प्रश्न पत्रों को एक एक प्रश्न पत्र के साथ सभी का सॉल्व पेपर मैं अपलोड करूंगा भी। कमेंट करिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब जरूर करिएगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो।